हेलो स्टूडेंट, अभी हम Class 8 चैप्टर नंबर 7 का Excerise 7.2 करने जा रहे हैं। आज हमने 7.1 पहले हमने समझा दिया था। इसमें क्यूब रूट्स हैं, क्यूब रूट्स हमने उस दिन क्यूब के बारे में समझाया था। ये क्यूब रूट्स है, क्यूब रूट्स का सिंबल इस, ये है, ठीक है। इस तरह से हम क्यूब रूट्स जो है ना लिखते हैं। अगर मान लो कि ये क्यूब रूट जो है ना इस तरह ए पर लिखा हुआ है, इसका मतलब ए की पावर वन बाई थ्री होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और यहाँ पर आप क्यूब रूट्स निकालना है, जैसे 64 का क्यूब रूट्स निकालना है तो ये क्यूब रूट जो है ना फिर इसी को फैक्टर करना है, टू थ्री जा इसको फैक्टर कर लेना है, प्राइम फैक्टर ही करना है इसको, ठीक है। और यहाँ पर लिख लेना है two into two into two, जितना हो रहा है उतनी बार जो है ना लिख लेना है, ठीक है। और इसको जो है ना कि क्यूब रूट्स है ना, ये क्यूब रूट्स हैं, तो ये क्यूब रूट्स लगा लिया। तो अब यहाँ देखिए ये तीन तीन का पेयर है ना, इसमें भी थ्री है ना पावर, तो थ्री थ्री का ही पेयर बनाना है, तो तीन में से एक निकालना है ऐसे, तो टू टू या कितना हो गया फोर, तो ये क्यूब रूट ऑफ 64 का ना आ, ये क्यूब रूट्स हो जाएगा 4। इस तरह से जो है ना सारे क्वेश्चन जितने भी क्वेश्चन है सारे के प्राइम फैक्टर करने हैं और इस तरह के तीन तीन के पेयर लगाने हैं और थ्री पेयर में से एक जो है ना आपको बाहर निकालने हैं, ठीक है। फिर उस पर ये रूट मत चढ़ाना, ठीक है। और उसके बाद सारे को मल्टीप्लाई कर दोगे, ये आपका क्यूब रूट्स हो जाएगा। हाँ, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन था, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है और सेकेंड क्वेश्चन तो ट्रू फॉल्स है, और जो थर्ड क्वेश्चन है वो गेस करने वाले हैं इसका क्यूब रूट्स, ठीक है। ये क्यूब रूट्स जो है ना गेस करने वाले हैं, तो गेस इस तरह से करना है, जैसे 4913 दिया हुआ है तो पहले आप जो है ना इसका पेयर बनाओगे, तीन तीन का पेयर बनाओगे, जैसे इधर से राइट से ये एक पेयर हो गया, ये वाला ये फर्स्ट पेयर हो गया, इसको फर्स्ट पेयर बोलते हैं, और ये जो बन गया इसको सेकेंड पेयर बोलते हैं, ठीक है। तो पहले आप फर्स्ट पेयर लेना, फर्स्ट ग्रुप को लेना, हाँ फर्स्ट ग्रुप में आपका क्या है 913 है, ठीक है। तो 913 में इसका यूनिट डिजिट जो है ना 3 आता है, तो इसका, इसका इस, क्यूब करना है, यू, ये यूनिट डिजिट जो है ना इसका हो गया कितना है 3, तो cubes, cubes of unit digit, unit digit तो इक्वल 3 का क्यूब कितना हो जाएगा भाई 27, ठीक है, 27 हो गया, तो इसका यूनिट डिजिट कितना हो गया 7। तो जब जो है ना हम इसका क्यूब रूट जो है ना लिखेंगे ना इस तरह से, जो क्यूब रूट्स जो लिखेंगे तो इसका जो यूनिट डिजिट है ना वो हम 7 लिखेंगे ये, ठीक है। अब ये इसका हो गया फर्स्ट ग्रुप। अब हमारा जो है ना सेकेंड ग्रुप आता है, सेकेंड ग्रुप जो है ना हमारा है कितना 4 है। अब ये 4 देखेंगे किस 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 जो है ना, क्यूब, क्यूब्स के बीच में आता है, तो देखो 1 का क्यूब जो होता है ना 1 होता है, 2 का क्यूब जो है ना 8 होता है, ठीक है।
तो, तो इसको जो है ना हम देखेंगे, अ, वन का, वन का, वन और ये जो है ना कितना के बीच में आता है, एट के बीच में जो है ना ये आता है फोर, ठीक है। तो ये वन का क्यूब है ये, ठीक है, और ये जो है ना किसका क्यूब है, टू का क्यूब है। तो इसमें से जो सबसे छोटा यानी जो भी ग्रुप आएगा ना उसको देखना है दो क्यूब के बीच में किसका आता है ये। हाँ, क्यूब लिख लेना, और उसमें जब से सबसे छोटा कौन है, इसमें सबसे छोटा जो है ना वन है, ठीक है। तो वन इसका जो है ना इसके टेंथ डिजिट में लगा देना आप, ठीक है। तो ये सेवनटीन जो है ना इसका क्या हो जाएगा आपका, अ, क्यूब रूट्स, क्यूब रूट्स जो है ना सेवनटीन हो जाएगा। इस तरह से आपको ना इसके सारे क्वेश्चन का गेस करना है, ठीक है। Thank you student.